भोजन कैसे करना चाहिए यह हम आपको बता रहे हैं और यह बहुत मह्तपून बाते हैं इनको सीख ले not जो इन बातों के विप्रीद दिशा करते हैं उनका भागी कमज़ोर होता है भागी कमज़ोर होता है और जो ने मिलने वाला होता उसमें भी कटौती हो जाती है उसमें भी कटोती हो जाती है इसलिए ये गल्ती नहीं करनी चाहिए पहली गल्ती गोद में रखकर कभी भी भोजन नहीं करना चाहिए और आप अपने बच्चों को देखी अल्मोस्ट इत्थे ही रख देने और सुरू हो जा देने कभी भी गोद में रखकर भोजन नहीं करना चाहिए उससे भाग्यमंद होता है कभी भी नहीं करना चाहिए फूटे हुए बरतनों में टूटे हुए बरतनों में कभी भोजन जो टूट गया हो जो क्रेक हो गया हो जो जैसे यहां तो बैसे हिह जो चरण गए कर फो nerve करते है उट टूड़ा जाता है तो धुटरा जाता है चंदरायन ब्रत करने से ब्यक्ति फिर सुद्ध होता है इतना बड़ा पाप माना गया है ऐसलिए कभी भी टूटे हुए बर्तनों में भोजन नहीं करना चाहिए और महत्वणबात उससे भी 99% सब करते हैं ये क्या करते हैं जिस विस्तर पर सोते हैं उसी विस्तर पर बैठकर भोजन करते हैं जो लोग कभी भी सईया पर बैठकर भोजन नहीं करना चाहिए जल नहीं पीना चाहिए हाथ में लेकर भोजन जैसे खड़े होके हम लोग होटलों में करते हैं कई पाटी बाटी होते दक्षिन दिशा की और मुह करके कभी भी भोजन नहीं करना चाहिए पैर दोई बिना कभी भी भोजन नहीं करना चाहिए इनको करने से जो ऐसे भोजन करता है खड़े हो के भोजन करता है पैर दोई बिना भोजन करता है आधी-ाधी जो क्रिया करता है उस अभ्यक्ति के भोजन को प्रेत करते हैं कौन करते हैं तो आज से इन बातों का ध्यान रखें कि जब भी भोजन करें तो कुछ नहीं तो थोड़ा सा जल अपने पैरों पे डाल लें जूते उतार लें और बैठ कर भोजन करें ये थोड़ा सा मर्यादा का आप लोग ध्यान रखें भोजन में बिस्तर पे न भोजन करें न पानी पीएं न भोजन करें न पानी पीएं ये ध्यान रखना है करेंगे तो इससे बागिमंद होगा